Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. आज हम स्टार्ट करने वाले हैं चैप्टर SADISH बीजगणित अध्याय 10, जो कि हमारी एनसीईआरटी बुक का क्वेश्चन चैप्टर नंबर 10 है। तो चलिए सॉल्व करते हैं इसके क्वेश्चंस को। तो सबसे पहले हम इससे परीक्षा बोध से अपने कंसेप्ट को स्ट्रॉन्ग करेंगे, फिर उसके बाद आप अलग-अलग बुक्स, डिफरेंट डिफरेंट बुक्स जो है लगाएंगे। आपके सामने जो है परीक्षा बोध दिखाई दे रही है यहाँ पे, SADISH बीजगणित वेक्टर अलजेब्रा। सबसे पहले आपके पास में वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, बट हम इनको, अ, सबसे लास्ट में अटेम्प्ट करते हैं। जब पूरा चैप्टर हम कर लेते हैं उसके बाद हम अटेम्प्ट करते हैं। तो क्वेश्चन बाय क्वेश्चन हम कंसेप्ट उठाते जाएंगे। तो चैप्टर का नाम लिख लीजिए कॉपी में। चैप्टर का नाम क्या है? वेक्टर यानी कि SADISH। ओके, तो देखिए बच्चों, मेन इस चैप्टर में हमें करना क्या है। सबसे पहले हमें पढ़ना है SADISH के बारे में कि SADISH का परिचय, ओके, कि SADISH होते क्या हैं। पहले नंबर में आएगा हमारे पास SADISH का परिचय। दूसरे नंबर पे हम लोग पढ़ेंगे SADISH, सदिशों का योग।
सर आवाज ही को हो रही है।
दूसरे पे हम पढ़ेंगे सदिशों का योग। Thank you बेटा। तो दूसरे पे हम पढ़ेंगे सदिशों का योग। तीसरे पे हम पढ़ेंगे सदिशों का गुणन। और चौथा जो पॉइंट है इस चैप्टर में वो है सदिशों का अनुप्रयोग। तो इस तरीके से कुछ इस चैप्टर को हम आगे चलाएंगे और इन पॉइंट्स में हम अपने चैप्टर को डिस्कस करेंगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सदिशों के परिचय से। पहला पार्ट जो है इसका वो है सदिशों का परिचय, इंट्रोडक्शन ऑफ वेक्टर के बारे में बात करते हैं। तो बच्चों गणित में दो प्रकार की राशियां होती हैं। कौन सी राशि? वैसे फिजिक्स में भी बोलते हैं इसको भौतिक राशियां। तो <clears throat> है एक्चुअली ये भौतिक राशि ही, बट इनको सॉल्व करने के लिए गणित की जरूरत पड़ेगी। ओके, भौतिक राशि दो प्रकार की होती है। एक जिनको व्यक्त करने के लिए दिशा की जरूरत नहीं होती है, जिनको आप अदिश राशि और you can say English में स्केलर बोलते हैं। और दूसरा जिनको व्यक्त करने के लिए दिशा की जरूरत होती है, जिनको हम SADISH राशि बोलते हैं। ठीक है, <clears throat> अब SADISH राशि हमको पढ़ना है तो सबसे पहला SADISH जो होता है उसका नाम है स्थिति SADISH। जी हाँ, स्थिति SADISH। तो स्थिति SADISH क्या हुआ करता है, इंग्लिश में इसको बोलते हैं पोजीशन वेक्टर। स्थिति SADISH मतलब पोजीशन वेक्टर हुआ करता है। स्थिति SADISH क्या होता है? अगर आपके पास कोई बिंदु है, अगर आपके पास कोई बिंदु है तो उस बिंदु की मूल बिंदु के सापेक्ष स्थिति बताने वाले SADISH को स्थिति SADISH कहते हैं। क्लियर है?
तो अगर आपके पास कोई बिंदु है तो उस बिंदु की स्थिति मूल बिंदु के सापेक्ष बताने वाले सदिश को क्या बोलते हैं? स्थिति सदिश बोलते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपके पास स्पेस में त्रिविम में कोई बिंदु है एक्स वाई जेड और आपके पास ये मूल बिंदु है ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो ओ से लेकर के पी को आप ज्वाइन कर दीजिए, तो ये सदिश आपका कहलाता है क्या? ओपी सदिश। और ओपी सदिश क्या होता है? ओपी सदिश यानी कि पी का स्थिति सदिश equal to X I cap plus Y J cap plus Z K cap. OP यानी कि पी का स्थिति सदिश X I cap plus Y J cap plus Z K cap, ये पी का स्थिति सदिश है। कोई भी अगर बिंदु बैठा होगा स्पेस में तो उसका स्थिति सदिश क्या होगा? X I cap plus Y J cap plus Z K cap. यहाँ पर एक्स उस बिंदु का एक्स निर्देशांक है, वाई वाई निर्देशांक है, जेड जेड निर्देशांक है। तो इसको कैसे करते हैं ये समझ लो आप, है ना। इसको समझने के लिए सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ेगी IKAI SADISH की। ये तो आपने जान लिया, बहुत ही सिंपल कंसेप्ट है। और यहाँ पर मैं एक बात और बता देता हूँ आपको, मैं मॉडुलस बता देता हूँ। मॉडुलस यानी कि मापांक। तो मापांक ओपी सदिश का कैसे निकालेंगे? इक्वल टू ओपी का मॉड लगाइए बराबर, जब इधर आपने मॉड लगा दिया so X I cap plus Y J cap plus Z K cap. भाई मापांक का मतलब क्या होता है? अगर आपने किसी के ऊपर मॉड लगा दिया मतलब आप उस सदिश का परिमाण चाह रहे हो। अगर आपने सदिश ए के ऊपर मापांक लगा दिया है तो इसका मतलब बनेगा सदिश ए का परिमाण। फिर आपको दिशा से कोई मतलब नहीं है, उसका आप परिमाण चाह रहे हैं। तो परिमाण निकालने का तरीका इसका कितना होगा? अंडर रूट पहला जो गुणांक है उसका square X square plus Y square plus Z square. तो ये आपका सदिश ओपी का मापांक निकल जाएगा under root X square plus Y square plus Z square. इस तरीके से आप इसका मापांक निकाल सकते हैं। तो अभी तक तो मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको स्थिति सदिश बताई, मैंने आपको मापांक बता दिया। अब हम आपको बता रहे हैं IKAI SADISH, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट कंसेप्ट है IKAI SADISH. IKAI SADISH को इंग्लिश में यूनिट वेक्टर बोलते हैं। तो इसकी बहुत अच्छी मैं डेफिनेशन आपको बता रहा हूं। मान लीजिए आपके पास कोई सदिश दिया गया बड़ा सा ए, ये बड़ा सा सदिश है। दिए गए सदिश की दिशा में, दिए गए सदिश की दिशा में इकाई परिमाण का सदिश, मतलब मान लो ये 10 कदम है तो 10 कदम की दिशा में एक कदम, एक कदम का जो सदिश बनेगा उसको बोलते हैं आप क्या, उसको बोलते हैं आप IKAI SADISH. ओके, यहां से लेकर के ये पूरा सदिश यहां तक कितना है, ए है। इसका नाम आप कुछ भी दे सकते हो, इसका नाम आप ए बी दे दो, ओ ए दे दो, जो आपको देना हो दे दो आप, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए आपने इसका नाम ए से लेके बी दे दिया है, तो ए बी का पूरा परिमाण कितना है, ए बी का पूरा परिमाण है मॉड ए। सदिश ए बी का पूरा परिमाण कितना है, मॉड ए। और ए बी का जो IKAI SADISH है वो क्या है, ए कैप है। तो देखिए मैं IKAI SADISH की परिभाषा बनाता हूँ, सूत्र बनाता हूँ। अगर आप ए कैप को पूरे वेक्टर में फोल्ड करते जाओ, मतलब इसको इसके ऊपर फोल्ड करो, फिर इसको इसके ऊपर फोल्ड करो, फिर इसको इसके ऊपर फोल्ड करो। अगर आप इसको फोल्ड करते जाओगे तो आप बी पॉइंट पर पहुँच जाओगे। मतलब ये एक कदम है, ये अगला कदम, ये अगला कदम, ऐसे ऐसे पूरे कदम चल लोगे तो एक एक कदम के कितने कदम, पूरे सदिश के कदमों के बराबर कितने हैं, परिमाण ए। तो क्या बन जाएगा आपका complete vector. A cap into mod A equal to complete vector A, so A cap equal to कितना आएगा, vector A upon mod of vector A. इससे एक प्रश्न आपको जरूर आएगा हंड्रेड एंड वन परसेंट। तो अपने पास में ए कैप इक्वल टू सदिश A upon mod of A, ये हो गया आपका IKAI SADISH. ओके, तो IKAI SADISH क्या होता है, दिए गए सदिश की दिशा में किसी वेक्टर, किसी सदिश के इकाई परिमाण का सदिश, एक कदम का सदिश जो होता है उसे आप IKAI SADISH बोलते हैं। अब आइए, बहुत आसान है इसका क्वेश्चन करना। जैसे मान लीजिए आपके पास में कोई, अ, स्पेस में कोई बिंदु है थ्री फोर फाइव और आपको इस सदिश का स्थिति सदिश का IKAI SADISH निकालना है। तो सबसे पहले इसका स्थिति सदिश बनाइए। तो स्थिति सदिश क्या होता है, ओरिजिन मूल बिंदु के रिस्पेक्ट में होता है, जीरो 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 के रिस्पेक्ट में होता है। तो इसका स्थिति सदिश मान लीजिए आपने नाम दे दिया ए, तो ए सदिश आपके पास बन जाएगा कितना, three I cap plus four J cap plus five K cap. और अब आप इसको IKAI SADISH निकालना है तो ए कैप इक्वल टू सदिश का ए अपॉन परिमाण, ए का परिमाण। ओके, अच्छा बच्चों मैं एक बात आपको बता दूँ कि जब तक ए के ऊपर सदिश लगा हुआ है, ये सदिश है, या कुछ लोग इसको ऐसे, मतलब आप आगे पढ़ोगे ना तो बोल्ड ए से भी डिनोट करेंगे, तो ये भी सदिश है। अगर कहीं पर आपको मतलब ऐसा मिल जाए, जोर से लिखा हुआ रहे, बोल्ड मोटा करके, ए, ए प्लस बी, हाँ, तो इसका मतलब क्या समझोगे, ये सदिश ए प्लस सदिश बी है। जब इतने चौड़े मोटे अक्षर रहेंगे तो ये सदिश होते हैं। हालाँकि आपको इतना ज़्यादा, अ, कठिनाइयों का सामना अभी इस स्तर पे नहीं करना पड़ेगा, परंतु आगे ऐसा होगा तो आप ध्यान रखना। तो सदिश ए ये है। अब देखो जो ए का परिमाण है आप ये भी लिख सकते हो, और अगर सिंगल ए लिखोगे तो भी ये परिमाण ही माना जाएगा, मतलब जहाँ पर सदिश नहीं है वो परिमाण ही होता है। समझ में आया? बोलो, क्लियर है?
Yes sir.
Okay, तो, अ, ये हो गया A plus B equal to, आपने देख लिया सदिश इस तरीके से भी लिखते हैं। तो हम खैर इसकी बात कर रहे थे, तो फिलहाल ए कैप इक्वल टू देखो क्या आ जाएगा, यहाँ पे three I cap plus four J cap plus five K cap है तो ऊपर लिख देंगे three I cap plus four J cap plus five K cap, और divide by under root of three का स्क्वायर नाइन फोर का स्क्वायर सिक्सटीन और फाइव का स्क्वायर कितना होता है twenty five. So A cap equals to three i cap plus four j cap plus five k cap upon सोलह नौ पच्चीस और पच्चीस और पच्चीस कितना हो गया पचास। तो ये आपका बन गया IKAI SADISH. तो ये IKAI SADISH कितना होगा, ये इकाई परिमाण का सदिश, मतलब इस सदिश के ऊपर ही इकाई परिमाण का सदिश बैठा होगा यहाँ तक का। This is called A cap, this is called A cap. तो देखा जाए तो आपने ये सदिश निकाल लिया है। अब दो चर्चाएँ यहाँ पे नई छिड़ जाती हैं। देखिए, अगर आप पूरे वेक्टर के लंबाई के भाग देखें, लेंथ कंपोनेंट जिसको लंबाई के घटक बोलते हैं, तो दो घटक यहाँ पर आ रहे हैं। एक आ रहा है संपूर्ण वेक्टर का लंबाई का घटक, जैसे ये अपने पास में संपूर्ण वेक्टर है, वेक्टर ए, तो कहाँ से शुरू हुआ है, जीरो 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 से, है ना, जीरो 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 से शुरू हुआ है। तो यदि मैं इसके संपूर्ण घटक की बात करूं लंबाई के, तो लंबाई के घटक है तीन चार पाँच, मतलब इसका एक्स अक्ष के अनुदिश जो घटक गिर रहा है वो कितना है, तीन है। वाई अक्ष के अनुदिश जो घटक गिर रहा है वो कितना है, चार है। और जेड अक्ष जो दिखता नहीं है, बाहर की ओर होता है, उसके अनुदिश इसका घटक दिख रहा है क्या, पाँच। तो किसी भी दिए गए सदिश के अपने पास क्या है, ये सदिश है कंप्लीट, इसका नाम क्या है, A equal to three i cap plus four j cap plus five k cap, ये अपने पास सदिश दिया गया। किसी दिए गए सदिश के पूरी लंबाई के जो घटक होते हैं, किसी दिए गए सदिश के लेंथ कंपोनेंट, अक्षों के अनुदिश गिरने वाले लेंथ कंपोनेंट पूरी लंबाई के, वो कहलाते हैं DIK ANUPAT. क्या कहलाते हैं, DIK ANUPAT. तो यहाँ पर DIK ANUPAT क्या है इस सदिश का, तीन चार पाँच। जी हाँ, तो इस सदिश का DIK ANUPAT कितना है, इस सदिश का DIK ANUPAT है बराबर तीन कॉमा चार कॉमा पाँच। ओके, ये DIK ANUPAT एक्स अक्ष की दिशा में है, ये DIK ANUPAT वाई अक्ष की दिशा में है और ये DIK ANUPAT जेड अक्ष की दिशा में है। लेंथ कंपोनेंट, लंबाई के घटक जो कहलाते हैं उसको हम DIK ANUPAT कहते हैं, पूरी लंबाई के घटक। अब देखो, अब DIK ANUPAT के बाद हमारे पास DIK KOJYA निकालते हैं हम। DIK KOJYA क्या होती है देखिए, तो पूरी लंबाई के ये जो घटक होते हैं इसको हम DIK ANUPAT बोलते हैं। मतलब आपके पास यदि कोई सदिश वेक्टर ए बराबर A I cap plus B J cap plus C K cap है, तो ये जो ए बी सी आपको दिखाई दे रहे हैं ये पूरे लंबाई के घटक हुआ करते हैं, या लंबाई के एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष के अनुदिश प्रक्षेप हुआ करते हैं। देखो ये एक्स अक्ष है, तो इस सदिश का एक्स अक्ष के अनुदिश प्रक्षेप कितना पड़ रहा है, कितनी छाया पड़ रही है, इसकी छाया पड़ रही है एक्स अक्ष में तीन इकाई की। वाई अक्ष में कितनी छाया पड़ेगी इसकी, चार इकाई की। तो तीन चार पाँच जो कहलाते हैं इनको हम क्या बोलते हैं, DIK ANUPAT, और इनको ए बी सी से डिनोट करते हैं। तो ए बराबर तीन, बी बराबर चार और सी बराबर पाँच।
अब बात करते हैं IKAI SADISH की। तो इतने बड़े सदिश का IKAI SADISH मान लो आपने ये निकाला, this is called A cap. ये आपने कितना निकाला? ए कैप। और अभी अभी आपने पीछे ए कैप निकाला है, कैसे निकाला था? ए कैप बराबर सदिश ए अपॉन मॉड ए। और आपके पास क्या आया था भैया? ए कैप। ए कैप आपके पास आया था सदिश ए अपॉन मॉड ए, मतलब three I cap plus four J cap plus five K cap upon under root fifty, ये आया था। अगर आप इसको ब्रेक कर दें इसके कोने को, तो ये क्या बन जाएगा? Three upon root fifty I cap plus four upon root fifty J cap और plus five upon root fifty K cap. तो आप कह सकते हैं कि हमारे IKAI SADISH के जो लंबाई के घटक मिल रहे हैं वो क्या-क्या मिल रहे हैं? ये मिल रहा है three upon root fifty, four upon root fifty और फाइव अपॉन रूट फिफ्टी, है ना। तो ये जो कोने कंपोनेंट मिल रहे हैं, बताइए ये पूरे सदिश के मिल रहे हैं कि IKAI SADISH के मिल रहे हैं?
पूरे के सर।
पूरे के क्यों मिलेंगे? पूरे के तो तीन चार पाँच है ना। ये ए कैप के सदिश है ना, ये, ये ए कैप तो निकला है।
Yes sir, yes sir.
हाँ, तो ये ए कैप के कॉर्नर्स निकले हैं आपके पास, है ना। ए कैप यानी इनका मापांक कितना निकलेगा? एक निकलेगा। IKAI SADISH का मापांक कितना होता है? एक होता है। तो ये जो कंपोनेंट कहलाते हैं इनको बोलते हैं DIK KOJYA। इनको क्या बोलते हैं? DIK KOJYA। तो ये कहलाते हैं, इनको बोलते हैं L M N, L M N. तो ये हो गया पॉइंट एल, ये पॉइंट हो गया एम और ये हो गया एन। तो एक बार फिर से डिटेल में देख लेता हूँ जल्दी से। अगर आपके पास कोई वेक्टर कंप्लीट वेक्टर है, कोई वेक्टर आपके पास कंप्लीट वेक्टर है, सपोज <clears throat> नाम ले लेता हूं मैं ए बी वेक्टर। अगर आपके पास कोई vector A B vector complete vector है और मैं ए बी वेक्टर को लिखता हूं A I cap plus B J cap plus C K cap, तो इस ए बी वेक्टर के जो लंबाई के घटक होंगे एक्स अक्ष, वाई अक्ष और जेड अक्ष के अनुदिश कितने होंगे? स्मॉल ए, स्मॉल बी और स्मॉल सी। तो इसके जो DIK ANUPAT निकलेंगे वो क्या निकलेंगे भाई साहब? A comma B comma C. बोलो क्लियर है?
Yes sir.
Okay. अब बात है इसकी DIK KOJYAएं की। तो DIK KOJYAएं कौन सा घटक होती है? IKAI SADISH का। तो सबसे पहले आपको IKAI SADISH निकालना पड़ेगा। तो ये मान लीजिए आपने IKAI SADISH निकाल लिया, ये निकल गया आपका IKAI SADISH A B cap, A B cap. तो ए बी कैप कैसे निकलेगा? A B cap equal to सदिश, भाई कैप लगाना था यहाँ पे कैप लगा दूं, A B cap equal to सदिश A B upon mod A B, सदिश A B upon mod A B. तो सदिश ए बी आपके पास कितना है, A I cap plus B J cap plus C K cap upon mod में अंडर रूट हो जाएगा A square plus B square plus C square. तो आप इसको ब्रेक कर दीजिए तो अलग-अलग तरीके से आप लिख सकते हैं इसको, कितना यहाँ लिख देता हूँ मैं, तो इसको आप अलग तरीके से लिख सकते हैं ए बी कैप, तो unit vector equal to A upon under root A square plus B square plus C square I cap plus B upon under root A square plus B square plus C square J cap plus C upon under root A square plus B square plus C square into K cap. अब ये जो लेंथ कंपोनेंट बन रहे हैं, ये जो घटक सदिश बन रहे हैं, घटक बन रहे हैं, ये किसके घटक हैं? पूरे सदिश के घटक है कि IKAI SADISH के घटक हैं? बोलिए,
Yes.
ये किसके घटक हैं? पूरे सदिश के कि IKAI SADISH के?
इकाई से।
IKAI SADISH के। और IKAI SADISH के घटकों को हम बोलते हैं DIK KOJYA। तो ये कहलाएगा, ये वाला पार्ट कहलाता है एल, और ये वाला पार्ट कहलाता है एम, और ये वाला पार्ट कहलाता है एन। <clears throat> मतलब ये जो कोने बनेंगे ये क्या होंगे? L M N. <clears throat> Okay, तो अपने पास जो ये वाला पार्ट हो गया एल, ये हो गया एम और ये हो गया एन। सो हम क्या लिख सकते हैं? हम लिख सकते हैं कि जो हमारे पास सदिश आ रहा है उसके लिए हम, अ, DIK KOJYAएं किस तरीके से निकाल सकते हैं। तो L बराबर L equal to A upon under root A square plus B square plus C square, जो आपने निकाला पहला part, M equal to B upon under root A square plus B square plus C square and N equal to C upon under root A square plus B square plus C square. बोलो समझ में आया?
Yes sir.
हाँ, तो ये कंप्लीट पॉइंट है लास्ट का ए बी सी, और इसका जो IKAI SADISH के कोने निकलेंगे वो क्या होंगे? एल एम एन। ओके, तो कंप्लीट पॉइंट है ए बी सी और ये कोने निकलेंगे एल एम एन। तो यदि मैं बात करूं इसका नाम मैं पी दे दूं तो ओ पी सदिश जो निकलेगा वो कितना होगा? A I cap plus B J cap plus C K cap. और ओ पी सदिश की दिशा में जो IKAI SADISH निकलेगा वो कितना होगा? वो होगा L I cap plus M J cap plus N K cap. ठीक है ना। तो ओ पी का IKAI SADISH कितना होता है? L I cap plus M J cap plus N K cap. तो ये कहलाते हैं DIK ANUPAT और DIK KOJYAएं। तो यहाँ पर DIK ANUPAT और DIK KOJYAएं की आपको जानकारी दे दी गई है। अगला कंसेप्ट आपके लिए है विस्थापन सदिश, डिस्प्लेसमेंट वेक्टर। तो हेडिंग बनाइए विस्थापन सदिश।
देखिए, विस्थापन सदिश में पढ़ने के लिए आपको जो आपने एलेवेंथ क्लास में पढ़ा है, ट्रायंगल लॉ ट्रायंगल लॉ की आपको जानकारी होनी चाहिए। तो ट्रायंगल लॉ क्या कहता है, पहले मैं आपको बता दूँ। ट्रायंगल लॉ कहता है कि अगर आपके पास कोई ट्रायंगल में दो वेक्टर्स जो हैं लगातार हैं ट्रायंगल की डायरेक्शन में, ये वेक्टर ए है, ये वेक्टर बी है, ये त्रिभुज की भुजा दो लगातार भुजा को निरूपित कर रहे हैं, तो जो तीसरा सदिश होगा वो उन दोनों का योग होगा, मतलब vector A plus vector B. जो तीसरा सदिश होगा वो उन दोनों का योग होगा और विपरीत क्रम में जाएगा। देखो ये ए जा रहा था इधर, बी जा रहा था इधर, तो इसी के क्रम में ये नीचे जाता, बट विपरीत क्रम में जाएगा कौन, ये ए है, ये बी है सदिश में, तो ये बनेगा ए प्लस बी। अब आइए विस्थापन सदिश पढ़ लेते हैं इस कंसेप्ट का इस्तेमाल करते हुए। तो आपके पास में विस्थापन सदिश पढ़ने के लिए मान लीजिए ये अपने पास कोऑर्डिनेट सिस्टम है, पॉइंट पी है, पॉइंट पी के बिंदु हैं X one Y one Z one, और आपके पास पॉइंट पी से आप पॉइंट क्यू तक का विस्थापन सदिश निकालना चाहते हैं X two Y two Z two. तो देखिए ओ से लेके पी को ज्वाइन कर दीजिए, तो ओ से लेके आपने पी को ज्वाइन कर दिया तो ओ पी सदिश बन गया X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap, और दूसरा ओ से लेके आपने क्यू को ज्वाइन कर दिया तो ओ क्यू सदिश बन गया X two I cap plus Y two J cap plus Z two K cap. ये ओ पी बन गया, ये ओ क्यू बन गया। अब देखिए ये ओ है, अब आपके पास क्या रूल लगेगा, त्रिभुज का रूल यदि देखा जाए तो दो लगातार सदिश O P plus P Q equal to O Q, दो लगातार का योग तीसरे के विपरीत क्रम में बराबर होता है, तो ओ पी क्या लिख सकता हूं मैं यहाँ पे, O P plus P Q equal to कितना हो जाएगा, ओ क्यू। तो पी क्यू सदिश equal to O Q minus O P, तो पी क्यू सदिश equal to O Q, O Q का मतलब कितना है, X two I cap plus Y two J cap plus Z two K cap, ये अपने पास में पी ओ क्यू है, और minus X one I cap plus Y one J cap plus Z one K cap, ठीक है ना। तो पी क्यू सदिश इक्वल टू ये कितना हो गया, X two minus X one I cap plus Y two minus Y one J cap plus Z two minus Z one K cap. बच्चों ये बन गया है आपका दो बिंदु को जोड़ने वाला विस्थापन सदिश। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको दो बिंदु दिए रहेंगे तो इस तरीके से आप विस्थापन सदिश निकालेंगे। क्या कह सकते हैं, अगर आपके पास P है और Q है तो शॉर्ट ट्रिक क्या बनी, Q का सदिश माइनस P का सदिश, मतलब पहले बाद वाला आता है और फिर पहले वाला आता है। तो पी क्यू सदिश इक्वल टू क्यू का स्थिति सदिश कितना होगा? ओ क्यू और पी का स्थिति सदिश कितना होगा? ओ पी यस ये देखिए, ये लिखा भी हुआ है O Q minus O P बोलो, समझ में आया बच्चों?
Yes sir.
हम्म तो इस तरीके से आप जो है विस्थापन सदिश निकाल सकते हैं। <clears throat> चलिए, अगले कंसेप्ट पे चलते हैं, क्वेश्चंस देखेंगे। यस देखिए, कह रहा है कि सदिश, कुछ क्वेश्चंस देखते हैं। हाँ। सदिश ए आई इतने के अनुदिश एक ऐसा सदिश निकालो जिसका परिमाण सात इकाई है। तो भैया पहले आप इसका इकाई सदिश निकाल लो। इकाई सदिश मतलब एक परिमाण का सदिश आ जाएगा। ये कोई सदिश है और इसका पहले इकाई सदिश निकाल लिया आपने तो ये एक ऐप आ गया। अब इसको कितने गुना कर दो? सात परिमाण का चाहिए, सात इकाई का। तो इसका कितने से गुणा कर दो? सात से, तो ये आंसर आ जाएगा। चलिए तो एक क्वेश्चन अभी आप करेंगे जिनमें जिनमें मैं टिक कर रहा हूँ। अगला, दर्शाइए कि ये सदिश संरेख है। संरेख सदिश का कंसेप्ट यहाँ पे बताया जा रहा है। तो देखिए, संरेखीय सदिश के बारे में हम बात कर लेते हैं कि दो सदिश संरेखीय अगर होंगे, इसका मतलब क्या है। ये आपके पास एक लाइन है, इस लाइन में मैं तीन बिंदु आपके सामने बैठा लेता हूँ, ए बी सी, ठीक है ना। और ये तीनों बिंदु क्या है? संरेखी, तीनों बिंदु संरेखी। संरेखी मतलब एक ही रेखा पर है। और अगर अगर ये तीनों बिंदु एक ही रेखा पर हैं तो इनसे दो सदिश, तीन सदिश आप बना सकते हो। एक बन जाएगा ए बी, एक बन जाएगा बी सी और एक बन जाएगा ए सी, बड़ा वाला सदिश यहां से यहां तक का एक बन जाएगा ए सी। अब बच्चों एक बहुत कॉमन प्रॉपर्टी है, ये आपस में पैरेलल है। ये सबके सदिश आपस में क्या है? पैरेलल है। ए बी भी वहीं जा रहा है, बी सी भी वहीं जा रहा है और ए सी भी वहीं जा रहा है। तो अपने पास ये सबके सब क्या है? पैरेलल है। मतलब आप कह सकते हो कि ए बी सदिश पैरेलल टू बी सी और पैरेलल टू ए सी, सबके सब पैरेलल हैं और सबके सब पैरेलल होंगे। अगर दो सदिश आपके पास पैरेलल होंगे तो उसमें पैरेललिटी यानी कि समांतर होने की प्रॉपर्टी लगाइए। क्या होगी प्रॉपर्टी? देखिए पैरेलल होने की, मान लीजिए आपके पास एक सदिश दिया गया है ए बी, कितना दिया गया है? A one I cap plus B one J cap plus C one K cap, पहला सदिश। दूसरा सदिश आपको दिया गया है B C, A two I cap plus B two J cap plus C two K cap. Note से ध्यान से लिखो, अगर ए बी बी सी के पैरेलल होगा तो कंडीशन क्या बनेगी? A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two, <clears throat> ये कंडीशन बनेगी। तो <clears throat> यहाँ पर देखिए, दो SADISH दिए गए हैं, कह रहा है कि शो करना है कि संरेख है। तो भैया अगर दोनों SADISH संरेखीय होंगे तो भैया पैरेलल तो होंगे ही, एक ही रेखा में होंगे तो पैरेलल होंगे। तो इसका देखो A one B one C one कितना है, दो माइनस तीन चार, तो मैं लिख लेता हूँ A one upon A two. तो इसका कितना भाई साहब दो है, इसका कितना है माइनस चार है। B one upon B two लिख लेता हूँ, तो B one upon B two इसका देखिए कितना है माइनस तीन है, इसका कितना है छः है, ओके। और C one upon C two भी लिख लेता हूँ, C one upon C two, तो इसका सी वन कितना है चार है, इसका सी टू कितना है माइनस आठ है। चलो हल करो, तो ये कितना आएगा, ये आएगा माइनस एक बटे दो, ये भी कितना आएगा माइनस एक बटे दो, ये भी कितना आएगा माइनस एक बटे दो। तो क्लियर हो रहा है A one upon A two equal to B one upon B two equal to C one upon C two. अतः यह दोनों SADISH जो है वो क्या है, संरेखीय है, एक ही रेखा में है, क्योंकि संरेखीय SADISH हमेशा क्या होते हैं, पैरेलल होते हैं, समांतर होते हैं। बोलो डन, समझ में आया?
Yes sir.
हम्म अब संरेखीय हो गया, पैरेलल की प्रॉपर्टी बता दी। अब पैरेलल के बाद लंबवत SADISH जो होता है वो आपको उसके लिए डॉट प्रोडक्ट यानी पढ़ाना पड़ेगा। अभी के लिए डॉट प्रोडक्ट तो मैंने पढ़ाया नहीं है। चलिए अब देखो भैया, DIK KOJYAएं ज्ञात करना अभी मैंने बता दिया है। किसी की DIK KOJYA निकालने के लिए क्या निकालो, उसका IKAI SADISH. तो आर SADISH मान लो इसको, और आर का IKAI SADISH क्या होगा, SADISH आर अपॉन मॉड आर। तो IKAI SADISH के जो कोने होते हैं वो क्या होते हैं, DIK KOJYAएं। प्रश्न नंबर थ्री भी बन जाएगा। इसके बाद कोण आ गया, हाँ। चलिए, तो ये जो पॉइंट आज हमने आपको कराया है इसमें सारा का सारा ये रिलेटेड था किससे रिलेटेड, SADISH KA YOG से रिलेटेड। तो SADISH KA YOG वाला पोर्शन हमने पूरा करा दिया है। आपकी जो पहली एक्सरसाइज शुरू की दो तीन एक्सरसाइज है वो योग पर बेस्ड ही एक्सरसाइज है। तो आप सदिशों के योग पर पूरी एक्सरसाइज करके रखिए, और जो हमने आपको क्वेश्चन कराए हैं आप वो पूरे के पूरे करके रखिए शुरुआत के, ठीक है ना। और कल हम इसको आगे कंटिन्यू करेंगे। अभी तो आप इसको करके रखेंगे, आपके कंसेप्ट जब डेवलप हो जाएँगे तो कल हम, उम, आगे करेंगे। आपको एज अ होमवर्क जो आपने वेक्टर करा है उस वेक्टर को पूरा सॉल्व करके मेरे को भेजना है, ठीक है।
Yes sir.
Okay, thank you बच्चों, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।